Welcome first class. आज करेंगे इंग्लिश ग्रामर में chapter eight is am and are. Is am और आर का यूज़ पढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं। We use is when we are talking about only one person, animal और थिंग। हम इसका यूज़ कब करते हैं? जब हम किसी एक व्यक्ति या एक जानवर या एक चीज़ के बारे में बात करते हैं, यानी कोई भी चीज़ एक हो वहाँ पर यूज़ होगा is. We use are when we are talking about more than one person, animal और थिंग। कि जब हम एक से ज़्यादा व्यक्ति या एक से ज़्यादा एनिमल या किसी या एक से ज़्यादा चीज़ के बारे में बात करते हैं तो वहाँ यूज़ करते हैं आर, यानी कि आर यूज़ होगा जहाँ पर एक से ज़्यादा होंगे। We use am with I. I के साथ हमेशा क्या आएगा? एम। एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं। I am a good girl. I के साथ क्या आता है? एम। तो सेंटेंस क्या है? I am a good girl, कि मैं एक अच्छी लड़की हूँ। My friends are talking. Friends means दोस्त बहुत सारे हैं, तो जब एक से ज़्यादा हो तो वहाँ क्या आता है? आर। तो माई फ्रेंड्स आर टॉकिंग, मेरे फ्रेंड्स जो हैं, मेरे दोस्त जो हैं वो बातें कर रहे हैं। The dog is barking. The dog, dog जो है वो एक ही है, जो एनिमल है वो एक है, तो जब एक हो तो उसके साथ आता है इज़, यानी कि जो कुत्ता है वो भौंक रहा है। द स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स मीन्स विद्यार्थी, जो बहुत सारे हैं, तो बहुत सारे हैं तो यहाँ पर क्या आएगा? Are. The students are happy, जो बच्चे हैं, जो विद्यार्थी हैं वो सारे क्या हैं? खुश हैं। Vanya is a singer. Vanya जो एक लड़की है और वो एक ही है, तो जब भी एक हो तो क्या आता है? इज़। वान्या जो है वो एक सिंगर है। Tick the correct word to complete each sentence. Is और आर में से हमें जो है करेक्ट वर्ड पे टिक करना है। द चिल्ड्रन इज या फिर आर नॉटी। चिल्ड्रन मीन्स बच्चे, बच्चे मतलब देखो एक बच्चा थोड़ी है, बच्चे क्या होते हैं जो एक से होते हैं ज़्यादा, और एक से ज़्यादा में हम क्या यूज़ करते हैं? इज़ या आर, आर यूज़ करते हैं। द चिल्ड्रन आर नॉटी, तो यहाँ पर जो है आप आर पे टिक लगा देंगे। द चिल्ड्रन आर नॉटी, बच्चे जो है वो सारे क्या है? शरारती। Next is the baby am is sleepy. देखो एम तो आता है हमेशा आई के साथ, और यहाँ पर बोला गया है द बेबी, कि बेबी जो है वो छोटा बच्चा, छोटा बच्चा जो है वो एक ही है, तो जो बेबी है वो स्लीपी मतलब सो रहा है, तो द बेबी इज आएगा इसके साथ, क्योंकि बेबी जो है वो एक ही है, तो यहाँ पर आएगा is. The baby is sleepy. Next is I am या आर हैप्पी. आई के साथ क्या आता है हमेशा? एम, तो I am happy, मैं बहुत खुश हूँ। नेक्स्ट, दीज ट्रीज एम या are very tall. These trees यानी कि बहुत सारे पेड़ हैं, तो जहाँ पर बहुत सारे होते हैं, एक से ज़्यादा जहाँ होते हैं वहाँ क्या आता है हमेशा are. These trees are very tall, ये पेड़ बहुत बड़े हैं। द बॉय इज़ या are funny. The boy, boy तो एक ही है तो क्या आएगा? Is.
The boy is funny. Next examples हैं। I am a painter. I के साथ क्या आता है हमेशा? एम। तो I am a painter, मैं एक पेंटर हूँ। Next is it is a leaf, यह एक पत्ती है, पत्ती एक ही है तो यानी कि आएगा is. We are boys, boys हैं बहुत सारे, यानी कि यहाँ पर आएगा आर, हम जो हैं लड़के हैं। ही इज़ अ टीचर, ये एक टीचर है, टीचर एक है तो आएगा is. You are a good dancer, तुम एक अच्छे डांसर हो। यू होता है प्लूरल, मतलब कि एक से ज़्यादा, तो यहाँ पर हमेशा आर ही आएगा, यू के साथ हमेशा आर आएगा। She is a singer, she मतलब होता है सिंगुलर, यानी कि एक ही बात हो रही है, तो शी के साथ क्या आता है? Is. She is a singer मतलब यह एक सिंगर है। फिर इन द ब्लैंक्स करते हैं इसके। हाउ ओल्ड डैश यू, कि तुम कितने साल के हो। तो यू जो होता है ना, यू होता है प्लूरल फॉर्म, मतलब कि यू में हमेशा क्या आता है? आर. यू के साथ आप हमेशा आर का यूज़ करोगे, तो how old are you. Next is I dash a good swimmer, मैं एक अच्छा स्विमर हूँ, मतलब मैं अच्छा स्विम करता हूँ। तो आई के साथ क्या आता है हमेशा? एम, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? Am. We dash late today, we मतलब वी होता है एक से ज़्यादा, तो जहाँ पर भी एक से ज़्यादा हो वहाँ क्या आता है? आर, तो वी आर लेट टुडे, कि आज हम जो है लेट हो गए हैं। Next is the balls yellow in colour, balls है मीन्स एक से ज़्यादा बॉल है वो, और वो कलर में येलो है, तो यहाँ पर क्या आएगा? Are. The balls are yellow in colour, एक से ज़्यादा है तो क्या आएगा? Are. My brother dash very funny, मेरा जो भाई है बहुत फनी है, यानी कि बहुत मजाकिया है, तो भाई क्या है? एक, तो यहाँ पर क्या आएगा? Is. The book dash on the table, book एक है तो क्या आएगा? Is. The book is on the table, ये जो बुक है वो टेबल के ऊपर है। I dash the tallest boy in the class, कि क्लास में मैं सबसे लंबा लड़का हूँ, तो आई के साथ क्या आता है हमेशा? Am. I am the tallest boy in the class. Next is today dash a holiday, आज जो है छुट्टी है, तो टुडे क्या आएगा? इज़. एक दिन की बात हो रही है, एक ही दिन की बात हो रही है, तो यहाँ आएगा is. Today is a holiday, आज छुट्टी है। Next is the children dash in the classroom, children मतलब बच्चे, एक से ज़्यादा, तो यहाँ पर क्या आएगा? आर, तो यहाँ आएगा are. Next Rohit dash a good student, Rohit एक अच्छा स्टूडेंट है, रोहित एक है तो यहाँ पर आएगा is. Next you dash seven years old, you के साथ हमेशा आता है आर, तो you are seven years old, कि तुम सात साल के हो। The small boy dash hungry, कि जो छोटा लड़का है वो भूखा है, तो बॉय है एक ही है वो, स्मॉल बॉय जो है वो एक ही तो है, तो यहाँ आएगा is. The small boy is hungry, कि छोटा लड़का जो है वो भूखा है।